राजनीति में काला धन खत्म करने के लिए लाया गया था इलेक्टोरल बॉन्ड। सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर बोले गृह मंत्री अमित शाह। इलेक्टोरल बॉन्ड का मामला सुप्रीम कोर्ट के हालिया आदेश के बाद से लगातार सुर्खियों में बना हुआ है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने अब इस मामले में बयान देते हुए इलेक्टोरल बॉन्ड शुरू करने की वजह बताई है। उन्होंने कहा कि यह योजना राजनीति में काले धन को खत्म करने के लिए शुरू की गई थी और इसे रद्द करने के बजाय इसमें सुधार किया जाना चाहिए था। गृह मंत्री अमित शाह ने शुक्रवार को इंडिया टुडे कॉन्क्लेव में यह बात कही। केंद्रीय गृह मंत्री ने कहा, भारतीय राजनीति में काले धन के प्रभाव को खत्म करने के लिए चुनावी बॉन्ड लाए गए। सुप्रीम कोर्ट का फैसला सभी को मानना होगा। मैं सुप्रीम कोर्ट के फैसले का पूरा सम्मान करता हूं, लेकिन मुझे लगता है कि चुनावी बॉन्ड को पूरी तरह खत्म करने की बजाय इसमें सुधार किया जाना चाहिए था। वरिष्ठ बीजेपी सांसद ने इसके साथ ही कांग्रेस पर निशाना साधते हुए कहा कि विपक्षी दल के नेता राजनीतिक चंदा नगद में लेते थे। वे ग्यारह सौ रुपए के चंदे में से सौ रुपए पार्टी के नाम पर जमा करते और एक हजार रुपए अपनी जेब में रखते थे। उन्होंने कहा, कांग्रेस पार्टी ने वर्षों तक इस सिस्टम को चलाया है। 303 सांसद वाली बीजेपी को 6000 करोड़। अमित शाह ने कहा, यह कहा गया है कि चुनावी बॉन्ड से बीजेपी को फायदा हुआ है और राहुल गांधी ने बयान दिया है कि यह सबसे बड़ी जबरन वसूली गतिविधि थी। मैं इस बारे में अपना रुख स्पष्ट करना चाहता हूं। कुल बीस हजार करोड़ रुपए के चुनावी बॉन्ड में से बीजेपी को लगभग 6000 करोड़ रुपए मिले। बाकी बॉन्ड कहाँ गए? टीएमसी को 1600 करोड़ रुपए मिले, कांग्रेस को 1400 करोड़ रुपए मिले, वीएमसी को 1200 करोड़ रुपए, बीजद को 750 करोड़ रुपए और द्रमुक को छह सौ उनतालीस करोड़ रुपए मिले। इलेक्टोरल बॉन्ड में बाकी दलों को मिले चौदह हजार करोड़। केंद्रीय गृह मंत्री ने कहा कि 303 सांसद होने के बावजूद हमें 6000 करोड़ रुपए मिले हैं और बाकियों को 242 सांसदों के बावजूद 14,000 करोड़ रुपए मिले हैं। किस बात को लेकर इतना हंगामा है? मैं कह सकता हूं कि एक बार हिसाब किताब हो जाने के बाद वे आप सभी का सामना नहीं कर पाएंगे। वन नेशन वन इलेक्शन के बार बार होने वाले खर्चे होंगे खत्म। अमित शाह ने यह भी कहा कि एक राष्ट्र एक चुनाव भारतीय जनता पार्टी बीजेपी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अवधारणा है और जब यह लागू होगा तो यह तेजी से विकास सुनिश्चित करेगा और बार-बार होने वाले खर्चे को समाप्त करेगा। एक राष्ट्र एक चुनाव के प्रस्ताव का जिक्र करते हुए शाह ने कहा कि देश भर में कई बार चुनाव होने के कारण इसमें बड़ी मात्रा में धन खर्च होता है। उन्होंने कहा कि सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि आदर्श आचार संहिता लागू होने के कारण सरकार की निर्णय लेने की क्षमता पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है और विकास कार्य रुक जाते हैं।